मुर्गी बकरे से ईद मुबारक भाई, बकरा बकवास न कर। गर्मी ने सबका दिमाग खराब कर दिया है, शुक्र है मैं ठीक हूँ। मेरी तरफ से आप सबको 14 अगस्त मुबारक। आप समझेंगे मैं गोश्त मांगने आई हूँ, मैं मांगने नहीं आई, लेकिन मजबूरी है। जिस तरह माजी में गोश्त मिलता रहा, इस तरह भी मिल जाए तो क्या ही बात हो। मैं वादा करती हूँ आइंदा अपना बकरा लूंगी। ए मटन प्यारी मटन, पाक मटन पाक मटन, ए मेरे प्यारे मटन।
Oh my God!
Eid पर सबसे मुश्किल काम ये अंदाजा लगाना होता है कि अगला बंदा एक बार मिलेगा या 3 बार। जिन्हें ईदी नहीं देनी और ईद वाले दिन ईद मुबारक का मैसेज भी ना करे, मैं पहले बता रही हूँ। Eid पर ईदी ना देने वाले, जा तुझे माफ किया। सारा साल यारियां ते हज ते गद्दारियां, शैतान का पाकिस्तानी को देकर जवाबी वार। चाहे पत्थर शैतान की बजाय अगले हाजी के सर में ही लग जाए, मगर सेल्फियां लेनी नहीं छोड़नी। और जिस तरह से ये बंदा गुलेल से निशाने लगा रहा है, लगता है इसका कोई जाती मसला है शैतान से। कहाँ है वो लोग जो ईद पर बीफ नहीं खाते? लाहौरियों, आज आंखें बंद करके खाओ, अल्लाह की कसम बकरा है बकरा। ये बड़ी ईद नहीं आसान, बस इतना समझ लीजिए। बहुत सारे गोश्त की शॉपर है और सारे रिश्तेदारों को पहुंचाने हैं। दो बोटियां क्या ज्यादा डाल दी एक शॉपर में, घर वाले जब से शक की नजर से देख रहे हैं। हमारा गोश्त खाने वालों पेट को पेट समझो, अपना फ्रीजर नहीं। हर बच्चे का दुख, सौ सौ करके ईदी जमा की थी, सारी की सारी अम्मी ने ले ली। पूछना ये था कि ये जो अंधी मोहब्बत होती है उसकी आंखों का ऑपरेशन करवाएं तो ठीक हो जाती है क्या? वो पूछने लगे तुसी कौन लोग हो? मैंने भी सीना तान के कह दिया वेले लोग, कोई तकलीफ? अगर मोबाइल बोल सकता होता तो। मोबाइल थोड़ा पढ़ भी लिया करो, पूरा दिन फोन चलाता रहता है। यार अपनी अम्मी को समझा, तेरी हर गलती के लिए मुझे ब्लेम करती रहती है। अल्लामा इकबाल ने कहा था कि मैंने अपनी सोई हुई कौम को जगाना है, वो तो नहीं रहे, लेकिन इस काम का ठेका बिजली वालों ने ले लिया। इकबाल के शाहीनों को 10 मिनट भी सोने नहीं देते। मेरी कमजोरी ये है कि जब किसी से बहस खत्म हो जाती है तब ही मुझे अच्छे अच्छे जवाब याद आते हैं। एक पठान वापडा ऑफिस फोन करके बोला, जनाब लाइट बंद कर दो। वापडा वाले हैरान होकर, क्यों जनाब? पठान, वो हमारे दिमाग में एक नया गाली आया है, वो तुमको देना है। लड़की, सरप्राइज मी बाबू। ले फिर मेरे पास वो सब पिक है जो तुमने कहा था देख के डिलीट कर देना।
इश्क की राहों में क्या कमाल कर बैठा हूँ, लिख के I love you send to all कर बैठा हूँ। और हमारी अम्मियों की तरह इसको भी अम्मी ने कहा होगा अगले साल भी पहन लेना। लड़के ईद उल फितर के दिन और वही लड़के Eid UL zuha के दिन। मिस्र में नौजवान ने अपने सारे दांत निकालकर अपनी महबूबा को हार बनाकर पेश कर दिया। ये होता है प्यार। चांद तारे तोड़ने वालों अब तान तोड़ो। जब रात को मोबाइल चलाते हुए छापा पड़ जाए और बिस्तर हटाया जाए तो अंदर से ये बरामद होता है। अगर आपका पेट बाहर निकला हुआ है तो घबराइए नहीं, सबका दिल करता है बाहर घूमने का। और जब आप अपने जानू सोना मोना बेबी को ब्लॉक कर दो जबकि वो अभी टाइप कर रहा हो। अब इनको कैसे समझाएं कि बड़े होने के बाद इनके अम्मी अबू नहीं मानेंगे। पता नहीं मैं डॉक्टर क्यों नहीं बनी, मेरी तो लिखाई भी गंदी थी यार। माशाल्लाह बहुत नेक बकरा है, इसने आज तक किसी बकरे की तरफ आंख उठा कर नहीं देखा। दौरे जदीद के तकाजों के ऐन मुताबिक सुबह शाम रूठने वाले मियाँ बीवी के लिए अनमोल तोहफा। पाकिस्तान में बिजली पूरी ना होने पर ट्रांसफार्मर ने खंबे से छलांग लगाकर खुदकुशी कर ली। लड़की, अम्मी आज मैंने नए तौलिए से मुंह साफ किया है, चिकनाहट सी महसूस हो रही है। अम्मी, दूर फिटे मुंह तेरा, और तौलिया नहीं ओजरी साफ करके रखी सी, मर जानी है। जहाँ शाहीन की निगाह नहीं पहुंच सकती वहाँ पाकिस्तानियों का दिमाग पहुंच जाता है। और इनको भी दिल की बातें करने का मौका मिल ही गया है। जब किसी मुल्क की बरामदात और दरामदात बराबर हों तो उसे इक्तिसादी तवाज़ुन कहते हैं। मिसाल आपके सामने है। जहां दुनिया भर के साइंसदानों की सोच खत्म होती है, उससे चंद कदम आगे ही पाकिस्तानी कौम कुर्सियां लगाकर बैठी है। दोस्तों, आपने फिरौन की मम्मी तो देखी होगी, आज फिरौन के पापा भी देख लें। और ये है गीबत से पाक साफ दुनिया। सब अपनी आंखों का इलाज करवाएं प्लीज, क्योंकि ये अंडा नहीं है बल्कि मैंने अपनी बिल्ली पर माल्टा रखा हुआ है। बहुत ही खूबसूरत जोड़ा है, बस दुआ करें बकरियां ना आ जाए। जब मैं किसी के घर जाऊं और वो सब पास आके बैठ जाएं तो मुझे ये फिक्र सताने लगती है कि ये सब एथे ने तो फिर बोतल लेने कौन गया है।